Hello friends, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पे। और आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग देखेंगे जो बच्चे ba 3rd semester के हैं और उन्होंने Hindi पेपर को लिया है, ठीक है, तो आपको Hindi पेपर में M J C, M I C, M D C कोई भी रूप में आपने Hindi को लिया है तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसके माध्यम से हम लोग देखेंगे हिंदी साहित्य का इतिहास जो है, आधुनिक कालीन हिंदी साहित्य के इतिहास को देखेंगे, ठीक है। पहले इसका हम लोग इंट्रो देखेंगे। इंट्रो पार्ट में हम लोग चर्चा करेंगे कि भारतीय जो हिंदी साहित्य है, हिंदी साहित्य का कैसे विभाजन किया गया है, वो क्या बात पार्टों में बटा हुआ है, और फिर aadhunik kal को देखेंगे और फिर भारतेंदु युग को देखेंगे। यानी कि जहाँ से आपका सिलेबस शुरू होता है ना, ये इंट्रो पार्ट है और वहीं से फिर जो है मेन पार्ट भी शुरू हो जाएगा इसी वीडियो में, ठीक है। तो नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, अब चीज़ों को समझिएगा आप। तो देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास और काल विभाजन तथा उसका नामकरण जो है वो किस तरह किया गया है। तो पहली बात ये समझिए, हिंदी साहित्य जैसे इतिहास को पढ़ते हैं तो इतिहास भी तीन पार्ट में बटा हुआ है, एंसेंट, मॉडर्न और मिडाइवल। ठीक वैसे ही हिंदी साहित्य को भी चार भाग पार्ट में बांटा गया है, तो उसको भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। और उसको बांटने वाले कौन है उसको भी समझना पड़ेगा। चूंकि उसको नहीं समझे रहिएगा तो आपको ये नहीं समझ में आएगा कि भाई कैसे इसको विभाजित किया गया और कैसे इसको पढ़ना चाहिए। तो देखिए, पहले तो ग्रियर्सन महोदय के द्वारा सबसे पहली बार हिंदी जो ये कालखंड का विभाजन है उनके द्वारा किया गया। फिर रामचंद्र शुक्ल का जो इम्पोर्टेंट है उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू से अब समझते हैं, ठीक है। तो देखिए, हिंदी साहित्य की धारा की शुरुआत कब और किस प्रकार हुई इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिलता है। रामचंद्र शुक्ल से लेकर हजारी प्रसाद द्विवेदी तक के विद्वानों ने हिंदी साहित्य के इतिहास का वर्गीकरण जो किया है ना, यानी उसके काल का जो वर्गीकरण किया है तो उसकी विशेषताओं के आधार पर किया है। यानी इ-, इसका मतलब ये है कि उस दौर में जो जो विशेषताएं उनको दिखी उसी के आधार पर उन्होंने हिंदी साहित्य का जो कालखंड है उसको बांटा है अलग-अलग ढंग से और उसको कई एक भागों में बांटा है, ठीक है। उस समय जो भी विशेषताएं थी, जैसे विशेषता बोलिएगा तो क्या, तो उस समय की जो भी रचनाएं हुई उसकी क्या विशेषता थी, उसकी प्रकृति क्या थी, उसकी प्रवृत्ति क्या थी, उसमें कौन-कौन सी चीज़ों के ऊपर डिस्कस किया गया, उन चीज़ों के आधार पर इसको बांटा गया है हिंदी साहित्य को, ठीक है। तो अब देखिए, दूसरी बात ये समझिएगा कि हिंदी साहित्य को व्यवस्थित रूप से रामचंद्र शुक्ल के द्वारा जो है ना उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में उनकी जो बुक लिखी गई है उसी में हिंदी साहित्य के जो समय या टाइम पीरियड या कालखंड को जो है चार वर्ग में बांटा गया है। तो आखिर वो कौन-कौन है उसको देख लीजिए। चार युगों में हिंदी साहित्य के इतिहास को बांटा गया है, तो पहले उसको समझ लीजिए, उसके बाद धीरे-धीरे चीज़ों पे हम लोग आ जाएंगे। तो पहला है आदिकाल। आदिकाल को आपने पढ़ा है, फर्स्ट सेमेस्टर में। उसके बाद देखिए पूर्व मध्यकाल और भक्ति काल के बारे में आपको हम पढ़ाए थे। उत्तर मध्यकाल जो है ये आपने सेकंड सेमेस्टर में पढ़ा होगा, और aadhunik kal जो है ये आज आप पढ़िएगा आप थर्ड सेमेस्टर में, ठीक है। तो aadhunik kal से ही हम लोग डिस्कस करते हैं, चूँकि हम लोग देखिए जो पढ़ना है वहीं से हम लोग चीज़ों को शुरू करेंगे अब, ठीक है। तो देखिए aadhunik kal, इसको गद्य सामंत काल भी मतलब गद्य काल कहा जाता है, और इसका जो टाइम पीरियड है वो 1900 ईस्वी से आज तक माना जाता है। लेकिन इसमें आपको देखिएगा इसमें कंट्राडिक्शन भी है, बहुत तरह की चीज़ें आपको बताएंगे भी। तो aadhunik kal सीधा सीधा ये जानिए, इसको गद्य काल कहते हैं। गद्य काल इसलिए कहते हैं जितनी भी हिंदी साहित्य की रचनाएं इस दौर में हुई वो गद्य रूप से हुई है या गद्य फॉर्म में उसको किया गया है, इसीलिए इसको गद्यकाल कहा जाता है। और इसके लिए जो टाइम पीरियड है वो आपको ध्यान में रखना है कि लगभग लगभग 1900 ईस्वी से इसको माना जाता है कि aadhunik kal का दौर शुरू हो जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से चीज़ें अब बदलेगी, अब यहाँ से समझने का प्रयास कीजिएगा जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। ये इंट्रो पार्ट था जिसको हमने कंप्लीट कर दिया। अब देखिए यहाँ से aadhunik kal का जो है ये जो मेन पोर्शन है वो शुरू होता है, ठीक है। तो देखिए aadhunik kal में गद्य और पद्य दोनों में रचनाएं की गई। आचार्य शुक्ल ने इसको aadhunik kal कहा है, ठीक है। यानी कि ये भी ध्यान में रखिएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा aadhunik kal को aadhunik kal कहा गया है। उसके बाद इसके बारे में बहुत से बातें हैं जिसको आपको जानना जो बेसिक है उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे कि इस काल को गद्य काल भी कहा जाता है, चूँकि भाई इस समय जो है गद्य की रचनाएं बहुत ज़्यादा हुई थी, ठीक है। अब देखिए aadhunik kal में जो है ना भारतेंदु हरिश्चंद्र, बाबू अयोध्या प्रसाद खत्री, फिर देखिए राजा लक्ष्मण सिंह, जगन्नाथ दास रत्नाकर, श्रीधर पाठक और रामचंद्र शुक्ल जैसे लोग हुए जिन्होंने इस समय अपनी साहित्यिक रचनाएं करी और उसी को आगे बढ़ाने का काम अन्य जो कवि हैं उनके द्वारा किया गया। यानी सीधा सीधा ये समझिए कि aadhunik kal वो दौर है जिसमें आप देखिएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र से ये शुरू होता है aadhunik kal. उसके बाद देखिए बाबू अयोध्या प्रसाद खत्री हैं, राजा लक्ष्मण सिंह हैं, जगन्नाथ दास रत्नाकर हैं, श्रीधर पाठक हैं, ये सब लोग इसमें आते हैं और इन्हीं के द्वारा ये जो aadhunik kal है इसको शुरू किया गया, आगे बढ़ाने का काम किया गया, ठीक है। अब इसमें देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र को आधुनिक हिंदी साहित्य का जनक कहा जाता है। तो इसको ध्यान में रखिएगा कि आधुनिक हिंदी साहित्य का जनक किसे कहा जाता है, तो वो भारतेंदु हरिश्चंद्र है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए श्रीधर पाठक को खड़ी बोली और हिंदी का पहला कवि माना जाता है, ठीक है। यानी कि खड़ी बोली में हिंदी का पहला जो कवि हैं वो श्रीधर पाठक हैं, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए आधुनिक युग को भी कई एक पार्ट में बांटा गया है, अब उसको भी समझने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज़ें शुरू हो रही है। अब यहाँ देखिए आधुनिक युग को जो है ना, जैसे भारतेंदु युग, पहला इसका विभाजन जो है भारतेंदु युग में, जो कि 1850 से 1900 ईस्वी तक का काल जो है भारतेंदु युग के अंतर्गत आता है, ठीक है, इसको हम लोग पढ़ेंगे। फिर देखिए द्विवेदी युग को हम लोग पढ़ेंगे, जिसमें कि 1900 से 1918 ईस्वी तक का टाइम पीरियड है इसका। फिर देखिए छायावादी युग, जो कि 1918 से 1936 ईस्वी तक का टाइम पीरियड है। फिर देखिए प्रगतिवादी युग, युग जो है 1936 से उन्नीस ईस्वी तक का ये टाइम पीरियड है। प्रयोगवादी युग जो है ये जो है 1943 से उन्नीस सौ चौवन ईस्वी तक का समय माना जाता है। नई कविता जो है उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ साठ माना जाता है और सठोत्तरी कविता जो है उन्नीस सौ साठ के बाद लिखी गई। तो यानी कि आपको देखिए aadhunik kal में इतने दौर को पढ़ना है, इतने दौर की विशेषताओं को समझना है, उनकी परिस्थितियों को समझना है, उनकी जो जो मेन मेन कविताएं लिखी गई, जो जो इसके मेन मेन जो इसमें आप देखिएगा कवि हुए, उनके बारे में आपको समझना पड़ेगा। तब ये पूरा टॉपिक आपका ba 3rd semester का कंप्लीट माना जाएगा, एमजेसी पेपर, ठीक है। तो इसको हम लोग करने का भी प्रयास करेंगे, इसमें चीज़ें जो होंगी मेन मेन उनको भी हम लोग डिस्कस करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग शुरू करेंगे भारतेंदु युग, लेकिन उससे पहले हम लोग देखेंगे एक चीज़ को समझाना जो चाहते हैं वो चीज़ ये है कि aadhunik kal का, आधुनिक युग जो आप पढ़ रहे हैं हिंदी साहित्य का, तो इसके आधुनिक युग को हम लोग इस तरह से समझेंगे कि उस समय जो भारत की परिस्थिति है वो कैसी थी, उसको समझिएगा, तब ये टॉपिक और आसानी से समझ में आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए आधुनिक युग की परिस्थितियां भारत में कैसी थी, यानी इसमें हम लोग देखेंगे सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक परिस्थिति भारत की कैसी थी इस दौर में, इसको समझिएगा तो आपको चीज़ें और हम लोग आराम से समझा पाएंगे, ठीक है, और आपको अच्छे से जोड़ पाएंगे इसके साथ, ठीक है। तो देखिए राजनीतिक स्थिति उस समय क्या थी, यानी राजनीतिक परिस्थिति भारत की क्या थी। जब आधुनिक युगीन जो साहित्य है उसकी रचना हो रही थी बच्चों, तो उस समय देखिएगा अंग्रेजों का शासन चल रहा है, लेकिन आप देखिएगा जो अंग्रेज का शासन है सत्रह सौ सत्तावन के बाद शुरू हो जाता है भारत में, और जो कि लगभग लगभग उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक चलता है। लगभग क्या मतलब वही पूरा उन्नीस सौ सैंतालीस तक चलता है, जो कि आप जानते भी हैं। तो देखिएगा सत्रह सौ सत्तावन में जो अंग्रेजों का शासन तो एक तरह से शुरू होगा, फिर देखिएगा अठारह सौ सत्तावन का दौर आएगा। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है भारत में, तो अंग्रेजों को पहली बार झटका लगता है कि अंग्रेजी जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, जिसका शासन चल रहा था लगभग सौ साल से, उसको यहाँ से अंग्रेज हटाते हैं और फिर वो जो भारत का शासन तौर एक तरह से है उसको अंग्रेज अपने हाथ में ले लेते हैं और वो अपने ढंग से करने लगते हैं यहाँ पे शासन तंत्र। इसी दौर में देखिए रेलवे, डाक, तार, ये सब का जो है विकास भारत में होता है। लेकिन इसका दूसरा पक्ष ये है, कुछ अच्छी चीज़ें तो भारत में हुई, जैसे रेलवे बन रहा है, डाक तार का विकास हो रहा है, लेकिन इसका दूसरा पक्ष यह भी है कि भारत के लोगों के साथ भी गलत हो रहा था, अन्याय हो रहा था। अन्याय क्या हो रहा था सर? तो अन्याय ये हो रहा था कि लोगों के साथ जो है ना, वो जो अंग्रेज लोग हैं वो अमानवीय व्यवहार करते थे, यानी कि भारत के लोगों को वो बोलते थे डॉग के समान है, यानी कि ये कुत्ते के समान है, उनके साथ अच्छा व्यवहार उनका होता नहीं था। तो स्थितियां इतनी विकट हो गई कि लोगों को लगा कि अब बिना विद्रोह के अंग्रेज यहाँ से जाएंगे नहीं।
इसीलिए भारत में विद्रोह होता है और यही जो वो दौर है जिसमें विद्रोह के साथ साथ कई एक हिंदी साहित्य की रचनाएं भी होने लगी। और इसी में आप देखेंगे हिंदी साहित्य की जितनी रचनाएं होंगी उस पर इस दौर का प्रभाव भी दिखेगा आपको। क्योंकि ये जो दौर है इसमें देखिए कितनी दिक्कतें हैं कि भारत में अंग्रेजी सत्ता है, वो हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहा है और इसी दौर में हम हिंदी साहित्य को भी लिख रहे हैं, यानी हिंदी साहित्य लिखने वाले भारत के लोग भी हैं उस समय। तो वो जब भी लिखेंगे तो वो ये ज़रूर बात लिखेंगे कि भारत की स्थिति कितनी ख़राब है। वो इतना तो ज़रूर बोलेंगे कि भारत प्राचीन काल में इतना अच्छा था और अभी के समय में कितना बुरा हो गया है। तो इन चीज़ों के बारे में इसमें डिस्कस पूरा होगा, भर भर के होगा और यही चीज़ें आपको भारतेंदु युग में देखने को मिलेगी। तो यहाँ से आप समझे कि राजनीतिक परिस्थिति भारत की क्या थी, इसी को हम समझाना चाह रहे थे, जिसको आपने समझा होगा एकदम बहुत अच्छे से बच्चा की तरह आपको समझा भी दी। वही इस स्लाइड में लिखा भी गया है, इसको ध्यान में देख लीजिए कि अंग्रेजों के विरुद्ध भारतीयों ने अठारह सौ सत्तावन में पहली बार क्रांति की और इसी समय हिंदी साहित्य का आधुनिक दौर भी आगम का भी शुरुआत हो गया। कुल मिलाकर आपको ये ध्यान में रखना है कि आधुनिक दौर में जो चीज़ें चल रही है, ठीक है, उसमें सबसे बड़ा दिक्कत ये है कि जो पॉलिटिकल कंडीशन है भारत का वो बड़ा विकट है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। वीडियो खुद ब खुद बंद हो गया था, इसीलिए थोड़ा हो सकता है कि लिंक थोड़ा टूट गया होगा, इसको आप मैनेज कर लीजिएगा। क्योंकि देखिए कभी-कभी होता क्या है कि कभी-कभी, अ, कोई टेक्निकल फॉल्ट हो जाता है तो उससे दिक्कतें होती है, बट उसको थोड़ा आप इग्नोर करके चलिएगा, क्योंकि लिंक हमको भी याद नहीं रहा कि कहाँ से शुरू किए थे और वो वीडियो कहाँ पर रुका था, ठीक है, तो उसको मैनेज कर लीजिएगा। तो सीधा-सीधा ये समझिएगा बच्चों कि पॉलिटिकल जो इस समय का कंडीशन है वो अच्छा नहीं है भारत का। तो इसमें जो भी रचनाएं होंगी, भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा जो भी रचनाएं लिखी जाएगी उसमें क्या होगा, भारत की स्थिति को लिखा जाएगा। यानी उन्होंने इसमें बताने का प्रयास किया है कि भारत कितना देखिए खराब स्थिति में है। उन्होंने नाटक को लिखा, नाटक में इन चीज़ों का डिस्कस किया है, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। अब देखिए अगला जो परिस्थिति है भारत की आधुनिक दौर में, सामाजिक स्थिति कैसी थी। तो देखिए सामाजिक स्थिति भी भारत की बहुत अच्छी नहीं थी। इस समय भारत के समाज में बहुत तरह की कुरीतियाँ थी, हिंदू धर्म में भी बहुत तरह की बुराइयां आ गई थी, उसी तरह जो अन्य धर्म है उनमें भी अपनी अपनी बुराइयां थी। उसके बाद छुआछूत, उसके बाद देखिए विधवा विवाह जैसी दिक्कतें थी, सती प्रथा जैसी दिक्कतें चल रही थी भारत में। उसी समय आप देखिएगा जब आधुनिक दौर चल रहा है तो उस समय आप क्या देखेंगे कि शिक्षा को लेकर, नारी शिक्षा को लेकर भी संघर्ष चल रहा है। यानी कि कुछ सुधारक हैं जो नारी शिक्षा के पुरोधा हैं, यानी नारी शिक्षा देना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे भारत की स्थितियाँ ऐसी है कि लोग यहाँ समाज के लोग नारी शिक्षा के विरोध में हैं। तो इन चीज़ों को भी ध्यान में रखना होगा कि यहाँ देखिए बहुत तरह की परिवर्तन हुआ। मैकाले के द्वारा देखिएगा आप, मैकाले मिनट्स दिया गया, यानी उसमें बताया गया कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा कैसी हो नहीं हो, अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा दिया गया और देसी शिक्षा जो है उसको एकदम इग्नोर कर दिया गया। तो ये चीज़ें चल रही है समाज में, ठीक है। तो ये भी स्थितियाँ कहीं ना कहीं हिंदी साहित्य पर प्रभाव तो डालेगी ना, तो वो भी अभी आप समझिएगा, धीरे-धीरे समझ में आपको आएगा।
अब देखिए, देखिए सांस्कृतिक और धार्मिक परिस्थिति कैसी थी इस समय। तो समाज में देखिए सामाजिक और धार्मिक जो है विसंगतियाँ बहुत ज़्यादा थी, उसके खिलाफ जो है समाज के लोग जो धर्म सुधारक हैं उनके द्वारा आंदोलन चल रहा था। जैसे कि देखिएगा आर्य समाज के द्वारा, ब्रह्म समाज, राधा स्वामी जो संप्रदाय है, थियोसोफिकल सोसाइटी है, इनके द्वारा सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन चलाया गया। समाज में जो दिक्कतें हैं उसको दूर करने का प्रयास किया गया, धार्मिक जो दिक्कतें हैं, कुरीतियां हैं, उसको समाप्त करने का प्रयास किया जा रहा था। और इसी का प्रभाव आप देखिएगा जो इस दौर में रचनाएं होंगी उस पर भी दिखेगा। यानी देखिए समाज का जब भी कोई भी समाज में जो दिक्कतें हैं या अच्छाइयाँ हैं उनका प्रभाव आपको रचनाओं में भी देखने को मिलता है समय के साथ, ठीक है। तो ये चीज़ें भी यहाँ पे हम लोग देखेंगे आधुनिक हिंदी साहित्य में, ठीक है। तो अब चलिए नए टॉपिक के साथ अब शुरू करते हैं। यहाँ तक आपका जो है बेस आपका तैयार कर दिया। अब देखिए यहाँ से चीज़ें नई होंगी, ठीक है, उसको अब समझिएगा। अब देखिए हम लोग भारतेंदु युग को देखेंगे, ठीक है। aadhunik kal का प्रारंभ जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा ही माना जाता है कि उन्हीं के द्वारा आधुनिक हिंदी साहित्य का शुरुआत किया गया, ठीक है। उनको भारतेंदु को जो है ना, भारतेंदु हरिश्चंद्र को हिंदी साहित्य का एक तरह से कहिए तो पुरोधा बोला जाता है या उनको अग्रदूत के भी रूप में जाना जाता है, आधुनिक काल का अग्रदूत, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र अपने युग के प्रमुख साहित्यकार थे। उनकी बहुमुखी साहित्यिक सेवा के कारण इस युग का नामकरण ही उनके नाम पर कर दिया गया। यानी भारतेंदु युग इसलिए इस दौर को कहा जाता है, आधुनिक काल का पहला दौर जो है भारतेंदु युग, इसको इसलिए कहा जाता है ना क्योंकि भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा इस समय बहुत, मतलब एक तरह से कहिए तो साहित्य के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम किया गया, उनके द्वारा रचनाएं की गई, हिंदी में रचनाएं की गई। तो इस दौर के जितने भी और भी जो साहित्यकार होंगे या हिंदी के काव्यकार होंगे उनके ऊपर भी इस दौर का प्रभाव दिखेगा और उनके भारतेंदु जो हरिश्चंद्र हैं उनके भी प्रभाव उनके ऊपर दिखने को मिलेगा, यानी कि वह भी खुल के अंग्रेजों के विरोध में चीज़ें लिखेंगे। तो ये चीज़ें आप देखिएगा कहीं ना कहीं हिंदी साहित्य में भारतेंदु युग से ही शुरू होता है। चूँकि आधुनिक युग एक ऐसा युग है ना जिसमें अप्रमाणिक चीज़ों का चर्चा नहीं है, इसमें प्रमाण पर चर्चाएं की गई है, यथार्थ पर बातें की गई है, बल दिया गया है, ठीक है। तो इसीलिए इस दौर में बहुत चीज़ें परिवर्तित होती हुई आपको दिखेंगी, ठीक है। उसके बाद देखिए इस युग में गद्य साहित्य की रचनाएं हुई। इस काल की रचनाओं में एक ओर मध्ययुगीन रीति और भक्ति की प्रवृत्तियां दिखाई देती है तो दूसरी ओर समकालीन परिवेश के प्रति अनूठी जागरूकता दिखाई देती है। यानी इस दौर में जो भी रचनाएं की गई ना उसमें एंसेंट जो है यानी कि मध्यकाल की जो धार्मिक स्थिति है, परिस्थिति है, उसका तो चर्चा दिखता ही है, बट आधुनिक दौर का भी जो समय है उसमें कितनी दिक्कतें हैं या कौन सी विकट स्थितियां आ रही है या हो रही है, उनका भी उसमें प्रभाव देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद देखिए इस काल के कवि के द्वारा तत्कालीन परिस्थितियों का मार्मिक और हृदय स्पर्शी चित्र प्रस्तुत किया गया है। यानी इस दौर में भारतेंदु युग के जितने भी कवि हुए ना, उनके द्वारा जो भी रचनाएं की गई है उन्होंने समकालीन स्थिति पर चर्चा किया है, यानी भारत की स्थिति को बताने का काम किया है। जैसे कि अभी आपको बताएं, अंग्रेज का शासन चल रहा है तो भारतीय लोगों के साथ उनका अच्छा व्यवहार तो था नहीं, उनका व्यवहार तो बढ़िया नहीं होने की वजह से भारतीयों को बहुत दिक्कत हो रहा था। तो ये चीज़ें भी इसमें इस दौर की रचनाओं में देखने को मिलता है, ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए अगला टॉपिक को समझते हुए चलिएगा, भारतेंदु युग की जो भी रचनाएं हैं उसकी क्या विशेषताएं हैं उनको देखिए। यानी कि इस दौर में जो भी रचनाएं की गई, जो भी साहित्य लिखा गया, उसकी अपनी अपनी विशेषताएं थी, वो क्या-क्या थी उनको देखिएगा। यहाँ से टॉपिक का क्वेश्चन बनेगा कि भारतेंदु युग की रचनाओं का विशेषताओं को लिखिए, तो यही सात आठ विशेषता जो आपको बताने वाले हैं उसको लिखिएगा। बाकी इंट्रोडक्शन का पार्ट जो है पूरा का पूरा अभी जो बताए थे उतना अगर उसमें जो भी याद रहे उसको लिख दीजिएगा तो काम खत्म, ठीक है। अब देखिए यहाँ से सुनते हुए चलिएगा, समझते हुए चलिएगा। तो राष्ट्रीयता, इसकी पहली विशेषता है राष्ट्रीयता। भारतेंदु युग की राजनीति में देशभक्ति की प्रबल धारा दिखाई देती है। यानी इस दौर में जो है ना, भारत में जो राजनीति चल रहा था या पॉलिटिक्स हो रहा था या पॉलिटी जो पॉलिटिकल जो कंडीशन था भारत का, उसमें जो है ना देशभक्ति की भावना भी उभर रहा था। चूँकि देखिएगा 1885 में राष्ट्रीय कांग्रेस, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो जाती है, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा अंग्रेज़ों को भारत से निकालने का प्रयास भी किया जाने लगा। यानी उसके द्वारा ये शुरुआत से ही कोशिश की जा रही थी कि भारतीयों के साथ जो अमानवीय व्यवहार हो रहा है उसके साथ मतलब अच्छा व्यवहार किया जाए, गलत व्यवहार ना किया जाए, उसको रोका जाए, ये चीज़ें हो रही थी, ठीक है। तो ये चीज़ें आप देखिएगा जब हो रही है तो साहित्य पर भी इसका प्रभाव दिखेगा, ठीक है। तो वही चीज़ें आपको समझना है। इस काल के काव्य में यदि विदेशी शासन के प्रति रोष है तो प्राचीन भारतीय जो साहित्य मतलब प्राचीन भारत का जो गौरव है ना, उसके प्रति गर्व भी महसूस किया गया है। यानी कि इस दौर में जो साहित्य लिखा गया है उसमें अंग्रेजों के प्रति, यानी अंग्रेजी जो सत्ता है उसके प्रति रोष, यानी कि एक तरह से कहिए तो गुस्सा दिखाया गया है, तो वहीं भारतीय साहित्य के प्रति एक तरह से देखिए लगाव का भाव भी दिखाने का प्रयास किया गया है, ठीक है। उसके बाद देखिए देश प्रेम की भावना के कारण इस युग के कवियों ने अपने कविताओं में देश की अवनति का वर्णन किया है। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा कि इस दौर की कविताओं में जो कवि हैं उनके द्वारा देश में जो स्थिति जो विकट है या अच्छी नहीं है उनको भी बताने का प्रयास किया गया या दिखाने का प्रयास किया गया है। यानी भारत की अच्छी स्थिति ना होने का वजह भी दिखाया गया है। और उन्होंने बताया है कि देखिए अंग्रेज सत्ता जो भारत में है इसके वजह से कहीं ना कहीं हमारी स्थिति बहुत गंदी हो गई है और यहाँ के लोगों की स्थिति को इसमें प्रस्तुत करने का प्रयास किया गया है, ठीक है। इस युग की कविताओं में अंग्रेजी सरकार की आलोचना कर देशवासियों में स्वराज्य की जो है भावना को जगाने का काम किया गया है। यानी इस दौर में जितनी भी रचनाएं हुई है उसके द्वारा जो है ना अंग्रेजी सत्ता का तो विरोध किया ही गया और भारतीयों के साथ ये बताया गया भारतीयों को कि अंग्रेजी सत्ता अच्छी तो है नहीं। उसके बाद भारतीयों में स्वराज्य की भाव को विकसित करने का प्रयास किया गया, ठीक है। तो यह इसकी बहुत बड़ी विशेषता है कि इस दौर की जो रचना हुई है उसमें भारतीयों में एक स्वराज्य की भावना को पैदा करने का प्रयास किया गया था, ठीक है। अब देखिए इसकी दूसरी विशेषता को देख लीजिए तो bhartendu युग की जो रचनाएं हुई है उसमें सामाजिक चेतना को भी विकसित करने का प्रयास किया गया है, यानी कि लोगों को समाज में जो दिक्कतें हैं या बुराइयां हैं या कठिनाइयां हैं उनसे अवगत कराने का प्रयास किया गया और बताया गया कि देखिए ये जो समाज में चल रही बुराइयां हैं ये अच्छी नहीं है, इन चीज़ों को भी डिस्कस करा गया, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। तो bhartendu युग की कविताओं में समाज के विभिन्न समस्याओं को प्रस्तुत करने का काम किया गया, जैसे नारी शिक्षा, अस्पृश्यता, छुआछूत जो चलता था। उसके बाद देखिए विधवा विवाह का मार्मिक चित्रण किया गया, bhartendu युग की कविताओं में देखने को मिलता है ये सभी चीज़ें, मार्मिक चित्रण, ठीक है। उसके बाद देखिए इस युग की कविताओं में समाज में व्याप्त रूढ़ियाँ और अंधविश्वास का मुखर स्वर से विरोध किया गया। यानी सीधा मतलब ये है इस समय की जो रचनाएं हुई bhartendu युग की, उसमें जो है ना समाज जो हमारा है, जो आधुनिक युग की परिस्थिति आपको बताए तो वहाँ बताए कि अभी जो समाज है यानी कि उस दौर का जो समाज है वो क्या है, उसमें छुआछूत है, नारी शिक्षा को लेकर विरोध है, उसके बाद विधवा विवाह जैसी स्थितियां बनी हुई है, तो वो स्थिति को दूर करने का प्रयास इसमें बताया गया। और इन इस समय जो रचनाएं हुई उसमें इन चीज़ों के ऊपर खुल के बोला गया कि ये गलत है, ये सही नहीं है कि हमारे समाज में नारी को शिक्षा का अधिकार नहीं दिया जा रहा है, या फिर विधवा विवाह जैसी जो दिक्कतें हैं उसको समाज झेल रहा है, या फिर अंधविश्वास जो है हमारे यहाँ, या फिर रूढ़िवादिता जो हमारे समाज में फैला हुआ है, इसका इन्होंने विरोध किया। किसने? जो इस समय के, इस दौर के जो भी रचनाकार हुए या साहित्यकार हुए, ठीक है, bhartendu युग के। तो एक तरह से लोगों में साहित्यिक चेतना यानी सामाजिक चेतना भी तो फैलाने का काम किए इन लोगों के द्वारा, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला जो है उसको देखिए। अब देखिए श्रृंगारिकता, इनकी रचनाओं में श्रृंगार, श्रृंगारिकता भी देखने को मिलता है। वो क्या है इसको देखिए। इस युग के काव्य में या रचना जो हुई है रस को आत्मा के रूप में स्वीकारा गया है, ठीक है। यानी कि रस का एकदम रस और छंद जो जानते हैं ना, उसका यूज बहुत ज़्यादा किया गया है इस समय की जितनी भी रचनाएं हुई उसमें, ठीक है। भारतेंदु की प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, प्रेम फुलवारी में भक्ति और ये जो है ना, यहाँ पे गलत हो गया, भक्ति और जो रस दोनों ही भावों का समावेश किया गया है, ठीक है। यानी सीधा मतलब ये समझिए ना कि भारतेंदु युग की जो भी रचनाएं हुई ना, उसमें जो है भक्ति और रसों का प्रयोग किया गया है उनकी रचनाओं में, यानी श्रृंगार रस का यूज बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए जनजीवन का चित्रण भी किया गया है। इन सम, इस समय की जो भी रचना हुई उसमें जनजीवन यानी सामान्य जीवन के बारे में बताया गया है कि लोगों का जीवन कैसा है, उनकी स्थितियां कैसी है, उनकी परिस्थितियां कैसी है, उनको भी इसमें बताने का प्रयास किया गया है। तो देखिए इस युग की रचना में जन सामान्य की समस्याओं का विशद और विस्तृत वर्णन किया गया है। इस युग के प्रत्येक कवि रूढ़ियों, कुरीतियों और अत्याचार आदि को समाप्त करने के लिए अपना स्वर उठाए, यानी कि उन्होंने अपना स्वर उठाया कि भाई देखिए जो समाज में कुरीति है, जो रूढ़ियाँ हैं, जो एक तरह से कहिए अत्याचार हो रहा है लोगों के साथ, अत्याचार वाली व्यवस्था जो चल रही है, छुआछूत जो चल रहा है, इसके विरोध में इन लोगों ने बोलने का काम किया है। भारतेंदु युग के कवि चाहते थे कि लोग प्रसन्न रहें और उनकी यही इच्छा होती थी कि लोग, सभी लोग सुखी रहें, खुश रहें, तो ये वो लोग चाहते थे, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा कि उन्होंने जनजीवन की चीज़ों को उभारने का काम किया है, ठीक है, बताने का काम किया है, ठीक है, अपनी रचनाओं में। अगली चीज़ें ये ध्यान में रखिएगा कि प्राकृतिक चित्रण भी किया गया है। तो भारतेंदु युग की जो रचनाएं हैं ना, इसमें प्राकृतिक यानी प्रकृति की भी चित्रण की गई है, उसको भी देखिए। इस युग की रचना में प्रकृति का चित्रण किया गया है। प्रकृति के माध्यम से नायक और नायिका का मनो की मनोदशा का सुंदर चित्रण किया गया है, यानी कि जो नायक नायक है, नायिका है, उसके बारे में अच्छी चीज़ों का इसमें डिस्कस किया गया है, वो प्रकृति के माध्यम से यानी नेचर के माध्यम से। इसमें देखिएगा आप, इनकी रचनाओं में प्रकृति के वीरान रूप, हरा भरा रूप, उत्प्रेरक रूप का भी चित्रण देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखिएगा कि प्राकृतिक चित्रण भी इनके साहित्य में देखने को मिलता है, ठीक है। अब देखिए भाषाई चेतना का भी इसमें विकास होता है। तो इस समय की जो रचनाएं हैं, भारतेंदु युग की रचनाएं हैं, उसमें हिंदी में तो चीज़ें लिखी ही गई, उसके अलावा उर्दू और अन्य जो क्षेत्रीय भाषा है ना, उसका भी प्रयोग अपनी साहित्यिक रचनाओं को लिखने में इन लोगों ने किया, इस दौर के कवियों ने किया है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। इस युग की रचनाओं में राष्ट्रभाषा हिंदी के प्रति प्रबल प्रेम तो दिखाई देता ही है, इसके अलावा इस काल के कवि सहज और सुगम और उर्दू मिश्रित हिंदी भाषा का भी प्रयोग करते थे। यानी इस दौर के जो भी कवि हैं ना, वो ऐसा नहीं है कि बहुत कलिष्ठ हिंदी का यूज किए, यानी कि बहुत डिफ़िकल्ट हिंदी का यूज नहीं किए, बल्कि उन्होंने सहज और सामान्य हिंदी का भी प्रयोग किया ताकि लोगों को वो चीज़ अच्छे से और आसानी से समझ में आए, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। उसके बाद देखिए हिंदी के साथ साथ और क्षेत्रीय भाषा जो है उसका भी इन्होंने अपने जो रचना है उसमें प्रयोग करने का काम किया था, ठीक है। तो इतनी चीज़ें हैं हिंदी साहित्य में भारतेंदु युग की विशेषताओं को हमने पढ़ा दिया।
आज के वीडियो में हमने क्या किया जानते हैं? इंट्रोडक्शन पार्ट जो था आधुनिक युग का, उसको हमने किया। उसके बाद देखिए भारतेंदु युग की जो विशेषताएं थी उसको हमने किया। अगले वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, भारतेंदु युग से रिलेटेड जो चीज़ें छूट गई है उसको कंप्लीट करेंगे। यानी एक वीडियो और भारतेंदु युग खत्म हो जाएगा, फिर द्विवेदी युग को शुरू करेंगे। तो ऐसे ही करके हम लोग चीज़ों को धीरे-धीरे अग्रसर करेंगे और अब रेगुलर वीडियो आपको मिलेगा, ठीक है। देखिए कुछ दिनों से दिक्कतें ये हो गई थी ना कि मतलब बहुत तरह की ग्लिच आ जाती है चैनल के ऊपर, तो वो चीज़ें हो गई थी यूट्यूब पे, ठीक है। तो इस वजह से थोड़ा दिक्कत हुआ था, बट अब सब सही है। तो अब धीरे-धीरे आपको रेगुलर क्लास मिलेगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही बच्चों। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्त यार में शेयर कर दीजिएगा, और इसका पीडीएफ अगर चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, जो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाला गया है डिस्क्रिप्शन में। और टेलीग्राम के अलावा आप व्हाट्सएप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आपको व्हाट्सएप पे भी इंफॉर्मेशन मिलता रहे। व्हाट्सएप ग्रुप है तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा आप। चलिए आज के लिए इतना ही।